गणेश चतुर्थी पर करें ये खास उपाय, हर मनोकामना होगी पूरी। गणेश चतुर्थी पर करें ये उपाय। भाद्रपद मास के शुक्ल पक्ष की चतुर्थी तिथि, जिसे गणेश चतुर्थी के रूप में मनाया जाता है, इस वर्ष सात सितंबर शनिवार को पड़ रही है। धर्म ग्रंथों के अनुसार इसी दिन भगवान श्री गणेश का प्राकट्य हुआ था। इस शुभ अवसर पर श्री गणेश की पूजा और व्रत करने से उनके आशीर्वाद से सभी मनोकामनाएं पूरी होती हैं। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार अगर गणेश चतुर्थी पर कुछ विशेष उपाय किए जाएं, तो भगवान श्री गणेश भक्तों पर प्रसन्न होकर उनकी सभी इच्छाएं पूरी कर सकते हैं। यदि आप भी इस विशेष अवसर का लाभ उठाना चाहते हैं तो इन उपायों को विधिपूर्वक करें। गणेश जी को प्रसन्न करने के ग्यारह विशेष उपाय। गणेश जी का अभिषेक करें। शास्त्रों के अनुसार भगवान श्री गणेश का अभिषेक करना अत्यंत फलदायी होता है। डॉट गणेश चतुर्थी पर शुद्ध जल से उनका अभिषेक करें और गणपति अथर्व शीर्ष का पाठ करें। ई सके बाद मावे के लड्डुओं का भोग लगाकर भक्तों में बांट दें। गणेश यंत्र की स्थापना करें। ज्योतिष के अनुसार गणेश यंत्र अत्यंत चमत्कारी होता है। गणेश चतुर्थी पर घर में इसकी स्थापना करने से घर में किसी भी प्रकार की नकारात्मक शक्ति प्रवेश नहीं करती। हाथी को हरा चारा खिलाएं। अगर जीवन में बहुत सी परेशानियां हैं तो गणेश चतुर्थी के दिन हाथी को हरा चारा खिलाएं और गणेश मंदिर में प्रार्थना करें। डॉट इससे आपकी समस्याओं का समाधान शीघ्र ही हो सकता है। धन प्राप्ति का उपाय। गणेश चतुर्थी के दिन स्नान के बाद भगवान श्री गणेश को शुद्ध घी और गुड़ का भोग लगाएं और बाद में इसे गाय को खिला दें। डॉट इससे धन संबंधी समस्याएं दूर हो सकती हैं। इक्कीस गुड़ की गोलियां चढ़ाएं। किसी गणेश मंदिर जाकर भगवान श्री गणेश को इक्कीस गुड़ की गोलियां दूर्वा के साथ चढ़ाएं। डॉट इससे आपकी हर मनोकामना पूरी हो सकती है। पीली गणेश प्रतिमा की स्थापना करें। अपने घर में पीले रंग की गणेश प्रतिमा स्थापित कर पूजन करें और हल्दी की पांच गठान चढ़ाएं। डॉट यह उपाय करने से प्रमोशन की संभावनाएं बढ़ सकती हैं। दान करें। गणेश चतुर्थी पर गरीबों को कपड़े, भोजन, फल, अनाज आदि का दान करें। दान करने से पुण्य मिलता है और भगवान गणेश प्रसन्न होते हैं। बेटी के विवाह के लिए उपाय। यदि बेटी का विवाह नहीं हो पा रहा है तो गणेश चतुर्थी पर भगवान श्री गणेश को मालपुए का भोग लगाएं और व्रत रखें।
इससे विवाह के योग बन सकते हैं। दूर्वा गणेश की पूजा करें। दूर्वा से गणेश जी की प्रतिमा बनाकर उनकी पूजा करें। मोदक, गुड़ और मिष्ठान अर्पित करें। इससे भगवान गणेश सभी इच्छाएं पूरी करते हैं। लड़के के विवाह के लिए उपाय। यदि लड़के के विवाह में देरी हो रही है तो गणेश चतुर्थी पर पीली मिठाई का भोग लगाएं। इससे विवाह की बाधाएं दूर हो सकती हैं। व्रत रखें और तिल के लड्डू चढ़ाएं। गणेश चतुर्थी पर व्रत रखें और शाम को गणपति अथर्वशीर्ष का पाठ करके तिल के लड्डुओं का भोग लगाएं। इससे भगवान श्री गणेश आपकी मनोकामना पूरी करेंगे। गणेश चतुर्थी पर इन उपायों को विधिपूर्वक करने से भगवान श्री गणेश अपने भक्तों पर कृपा बरसाते हैं और जीवन की सभी समस्याएं दूर होती हैं।